इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Cepizon-T 2.25G Injection में दो अलग अलग दवाएं हैं, सेफोपाइम और टेजोबैक्टम, जो संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मारने के लिए एक साथ काम करते हैं। सेफिपाइम बैक्टीरिया के विकास को रोककर काम करता है। टेजोबैक्टम बैक्टीरिया के खिलाफ प्रतिरोध को कम करता है और सेफिपाइम की गतिविधि को बढ़ाता है। Cepizon-T 2.25G Injection का इस्तेमाल कई अलग अलग जीवाणु संक्रमणों के इलाज के लिए किया जा सकता है। यह दवा आमतौर पर आपको कुछ दिनों के भीतर बेहतर महसूस कराती है, लेकिन आपको इसे तब भी लेना जारी रखना चाहिए जब आप यह सुनिश्चित करने के लिए बेहतर महसूस करते हैं कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। आपका डॉक्टर या नर्स आपको यह दवा देंगे। कृपया स्वयं प्रशासन न करें। Cepizon-T 2.25G Injection दो दवाओं का एक मिश्रण है, सेफोपाइम और टेजोबैक्टम। सेफोपाइम एक एंटीबायोटिक है। यह बैक्टीरिया के सुरक्षात्मक आवरण को बनने से रोकता है जो मानव शरीर में बैक्टीरिया के अस्तित्व के लिए आवश्यक है। टेजोबैक्टम एक बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर है जो सेफोपाइम को निष्क्रिय करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा उत्पादित एंजाइम की क्रिया को रोकता है। टेजोबैक्टम को जोड़ने से प्रतिरोध कम हो जाता है और बैक्टीरिया के खिलाफ सेफोपाइम की गतिविधि बढ़ जाती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।